Hey guys, welcome back to my channel with another video. तो यार आ चुका हूँ हंड्रेड MCQs की एक और नई सीरीज के साथ, नई वीडियो के साथ, जिसमें हम बात करने वाले हैं उत्तराखंड के जितने भी नदी हैं, नदी तंत्रों के बारे में बात करेंगे। ठीक है, तो बिना टाइम वेस्ट करे वीडियो को करते हैं स्टार्ट। तो देखिए आज का पहला क्वेश्चन है, महाभारत में किस नदी को त्रियपका कहा गया है? ठीक है, तिरपयका किसे कहा गया है महाभारत में, कौन सी नदी को कहा गया है? तो बोला जाता है अलकनंदा नदी को। ठीक है, अलकनंदा नदी को बोला जाता है त्रि त्रिपयका। अगला क्वेश्चन है, जोशीमठ किस नदी के किनारे स्थित है? तो जोशीमठ किस नदी के किनारे स्थित है? तो वो है अलकनंदा नदी के किनारे। ठीक है, अलकनंदा नदी के किनारे स्थित है। अगला देखिए, राज्य में सबसे अधिक जल प्रवाह वाली नदी कौन सी है? तो राज्य में सबसे अधिक जल प्रवाह वाली नदी कौन सी है? तो वो है अलकनंदा नदी। ठीक है, अलकनंदा नदी सबसे अधिक जल प्रवाह वाली नदी है। अगला है, निम्न में से चमोली में सतोपंथ शिखर के अलकापुरी बांक हिमनद से उद्गम होने वाली नदी है। तो इनमें से कौन सी ऐसी नदी है जो चमोली के सतोपंथ शिखर के अलकापुरी बांक हिमनद से निकलती है? तो वो है हमारा अलकनंदा। ठीक है, अलकनंदा का उद्गम स्थान स्थान है सतोपंथ शिखर के अलकापुरी बांक हिमनद से। ठीक है, अगला है, किस नदी का दूसरा नाम विष्णु गंगा है? तो कौन सी नदी का नाम विष्णु गंगा है? तो वो है इनमें से कोई नहीं,
क्योंकि यह धौली गंगा का अन्य नाम जो विष्णु प्रयाग में जाकर अलकनंदा से मिलती है।
अलकनंदा नदी में सर्वप्रथम कौन सी नदी मिलती है? तो अलकनंदा नदी में सर्वप्रथम कौन सी नदी मिलती है? तो वो है लक्ष्मण गंगा। ठीक है, अगला है, केशव प्रयाग में किन दो नदियों का संगम होता है? तो केशव प्रयाग में किन दो नदियों का संगम होता है? तो वो होता है अलकनंदा और सरस्वती नदी का। तो इसका ऑप्शन सी राइट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, राज्य के पंच प्रयागों में से कितने प्रयाग चमोली में हैं? तो राज्य के जो पंच प्रयाग हैं इनमें से चमोली जिले में कितने स्थित हैं? तो वो हैं तीन। अगला है, कामेट चोटी के रताकोना नामक स्थान के देवताल से निकलने वाली नदी है। तो जो कामेट चोटी है इसके रताकोना नामक स्थान से स्थान के देवताल से निकलने वाली नदी कौन सी है? तो वो है सरस्वती नदी। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, निम्न प्रयागों में से चमोली जनपद में स्थित प्रयाग है। तो चमोली जनपद में कौन सा प्रयाग है? तो चमोली जनपद में है उपयुक्त सभी, मतलब विष्णु प्रयाग है, नंद प्रयाग है, कर्ण प्रयाग है। ठीक है, जो मैंने आप, आपको कमेंट में पूछा था वो यही आ गया। ठीक है, अगला है, निम्न में दिए गए पंच प्रयागों को संबंधित संग, संगम के साथ सुमेलित कीजिए। तो इनका सही क्रम हमें सुमेलित करना है, तो होगा इसका, देखिए विष्णु प्रयाग कहाँ है?
अलकनंदा व पश्चिमी धौली गंगा के संगम पर स्थित है। और जो नंद प्रयाग है, नंद प्रयाग कहाँ स्थित है? तो वो है अलकनंदा व नंदाकिनी के संगम पर। अब कर्णप्रयाग की बात करें तो कर्णप्रयाग स्थित है हमारा अलकनंदा व पिंडर नदी के संगम पर, ठीक है। अगला है रुद्रप्रयाग, तो रुद्रप्रयाग है अलकनंदा व मंदाकिनी के संगम पर। और देवप्रयाग है अलकनंदा व भागीरथी के संगम पर। तो इसका ऑप्शन ए क्या होगा? बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अगला देखिए, किस नदी का उद्गम त्रिशूल पर्वत के नंदा घुंघटी नामक स्थान से होता है? तो ये होता है नंदाकिनी नदी का। नंदाकिनी नदी जो है वो त्रिशूल पर्वत के नंदा घुंघटी नामक स्थान से निकलती है। निम्न में से उत्तराखंड का पामीर दूधातोली किन जनपदों में स्थित है? तो उत्तराखंड का जो पामीर है दूधातोली, ये किन जनपदों में स्थित है? तो ये है हमारा पौड़ी में, चमोली में और अल्मोड़ा में। इन तीन क्षेत्रों में ये दूधातोली श्रेणी स्थित है। तो इसका ऑप्शन डी क्या होगा? बिल्कुल सही आंसर होगा। अगला है, निम्न में कौन सी नदियां दूधातोली श्रृंखला से निकलती है? तो इनमें से कौन सी नदियां हैं जो दूधातोली श्रृंखला से निकलती है? तो वो है हमारा पश्चिमी व पूर्वी नयार, बूनो व अटागाड़ और पश्चिमी रामगंगा। तो ये सारी नदियां दूधातोली श्रृंखला से निकलती है। दूधातोली श्रृंखला की बात करें तो हमने इसे क्या कहा था अभी? पौड़ी, चमोली और अल्मोड़ा जनपदों में स्थित है और इसको उत्तराखंड का पामीर कहा जाता है। अगला क्वेश्चन है, बिरमा, गागस व बिनो किसकी सहायक नदियां हैं? तो बिरमा, गागस व बिनो किसकी सहायक नदियां हैं? तो ये है हमारा पश्चिमी रामगंगा की। अगला क्वेश्चन है, चूनाधार प्रपात व रामपुर जलप्रपात स्थित है। तो चूनापा चूनाधार प्रपात व रामपुर जलप्रपात कहाँ स्थित है? तो ये है हमारा पौड़ी गढ़वाल में। अगला है, पुराणों में कौमुदी नाम मिलता है। तो पुराणों में कौमुदी नाम किसका मिलता है? तो ये मिलता है खोह नदी का, ठीक है। खोह नदी का नाम पुराणों में कौमुदी मिलता है। अगला है, कण्वाश्रम में बहने वाली मालिनी नदी किसकी सहायक नदी है? जो ये कण्वाश्रम है ये मालिनी नदी के तट पर है और ये राजा दुष्यंत और शकुंतला के प्रेम प्रसंग से जुड़ा है कण्वाश्रम। और यहाँ पर राजा भरत का जन्म हुआ था, जिसके नाम पर हमारे देश का नाम क्या पड़ा? भारत पड़ा था, ऐसा माना जाता है। और जो ये कण्वाश्रम है, यहाँ पर जो मालिनी नदी है तो ये किसकी सहायक नदी है? तो मालिनी नदी है गंगा नदी की सहायक नदी। अगला है, देहरादून जनपद में बहने वाली आसन नदी किस नदी की सहायक है? तो किसकी सहायक है? तो ये होगी यमुना नदी की, ठीक है। यमुना की बात करें तो इसकी एक और सहायक नदी है जो है कोसी नदी, ठीक है। अगला है, डाक पत्थर देहरादून में आसन बैराज किसके संगम पर है? जो डाक पत्थर है देहरादून में और इस पे जो आसन बैराज है ये किसके संगम पर बसा है? तो ये बसा है पूर्वी यमुना नहर और आसन नदी, जो पूर्वी यमुना नहर है और आसन नदी है, इन दोनों के संगम पर बसा है। तो इसका ऑप्शन सी क्या होगा? बिल्कुल राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखिए, डाक पत्थर में आसन बैराज पर बनी झील प्रवासी पक्षियों के लिए प्रसिद्ध है, यह बैराज कब बना? जो डाक पत्थर देहरादून में आसन बैराज झील बनी है, झील आसन बैराज पर जो झील बनी है ये क्या है? प्रवासी पक्षियों के लिए प्रसिद्ध है। तो यह बैराज कब बना था? तो ये बैराज बना था उन्नीस सौ सड़सठ ईस्वी में, 1967 में डाक पत्थर के आसपास जो आसन बैराज है यहाँ पर झील बनी थी। अगला क्वेश्चन है, देहरादून जनपद में स्थित सहस्त्रधारा पर्यटन स्थल गंधकयुक्त जल मिलता है जो निम्न नदी पर स्थित है। जो देहरादून में सहस्त्रधारा पर्यटन स्थल है यहाँ पर गंधकयुक्त जल मिलता है, तो ये किस नदी पर स्थित है? नदी के तट पर स्थित है। तो ये है हमारा बाल्दी नदी, बाल्दी नदी के तट पर स्थित है। देहरादून में टोंस नदी के तट पर स्थित कुमाबुरेला क्षेत्र में कौन सा खनिज पाया जाता है? तो कौन सा खनिज पाया जाता है? ये पाया जाता है सीसा, सीसा पाया जाता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, सिसवा व वाल्दी नदी किस नदी की सहायक नदी है? जो सिसवा और वाल्दी नदी है ये किसकी सहायक नदियां हैं? तो ये है हमारा सौंग नदी की। यमुना व अमलावा नदी के तट पर स्थित कालसी किस जनपद में स्थित है? तो यमुना और जो अमलावा नदी है इसके तट पर जो कालसी स्थित है देहरादून में, तो ये किस जनपद में है? देहरादून में है, ठीक है। अगला है, भिलंगना नदी का उद्गम स्थल किस ग्लेशियर से होता है? जो भिलंगना नदी है इसका उद्गम स्थल आ, कौन सा ग्लेशियर है? तो इसका उद्गम ग्लेशियर से होता है खतलिंग ग्लेशियर से, ठीक है। खतलिंग ग्लेशियर से निकलती है भिलंगना नदी। निम्न में से भिलंगना की सहायक नदियां हैं, तो भिलंगना की सहायक नदियां कौन सी हैं? तो ये हैं दूधगंगा, बालगंगा, धर्मगंगा। तो ऑप्शन डी राइट आंसर। जल जलकूर नदी के तट पर बसा शहर है, तो जलकूर नदी के तट पर बसा शहर है प्रतापनगर। अगला है, आराकोट उत्तरकाशी में टोंस नदी की सहायक नदी है। तो जो आराकोट नामक जगह है उत्तरकाशी में, तो यहाँ पर जो टोंस नदी बहती है तो इसकी सहायक नदी कौन सी है? तो ये है हमारी पावर नदी, ठीक है। अगला है, बंदरपूंछ पर्वत के यमुनोत्री कांठा हिमनद से उद्गमित होने वाली नदी है। तो बंदरपूंछ जो है वो उत्तरकाशी में है, तो यहाँ पर जो यमुनोत्री कांठा हिमनद है तो यहाँ से कौन सी नदी का उद्गम होता है? तो वो होता है यमुना नदी का उद्गम। यमुनोत्री कांठा हिमनद से निकलती है बंदरपूंछ पर्वत पर। पुराणों में किस नदी को सूर्यपुत्री यम की बहन कृष्ण की पटरानी बताया गया है? तो किसको बताया गया है? तो ये बताया है यमुना नदी को।
अगला है, निम्न में से कालिंदी किस नदी का नाम है? तो कालिंदी किस नदी का नाम है? तो ये है हमारा यमुना नदी का नाम। यमुना को कालिंदी भी कहा जाता है। हनुमान गंगा, बनाड़गाड़, कमलगाड़, खतनूगाड़ किसकी सहायक नदियां हैं? तो ये किसकी सहायक नदियां हैं? इसका ऑप्शन होगा सी, यमुना नदी और भागीरथी नदी, इन दोनों की सहायक नदियां हैं। निम्न में से यमुना की प्रमुख सहायक नदी कौन सी है? तो यमुना की सहायक नदी है कौन सी? तो वो होगा हमारा टोंस नदी। टोंस नदी क्या है? यमुना की सहायक नदी है। निम्न में से किस स्थान से यमुना नदी राज्य से बाहर हो जाती है? तो कौन से स्थान से यमुना नदी राज्य से बाहर हो जाती है? तो ये होती है धालीपुर देहरादून से। धालीपुर देहरादून के बाद ये कहाँ चले जाती है? ये चले जाती है हरियाणा होते हुए कहाँ? उत्तर प्रदेश में। ठीक है। पुरोला घाटी उत्तरकाशी को किस नदी का वरदान कहा जाता है? जो पुरोला घाटी है उत्तरकाशी में, इसको किस नदी का वरदान कहा जाता है? तो ये बोला जाता है कमल नदी को। ठीक है, कमल नदी को। अगला है, उत्तराखंड में यमुना नदी की लंबाई कितनी है? तो उत्तराखंड में यमुना नदी की लंबाई कितनी है? तो वो है 136 किलोमीटर। निम्न में से यमुना की सहायक नदियां हैं, तो इनमें से यमुना की सहायक नदियां कौन सी हैं? तो यमुना की सहायक नदियां हैं मुनरा व गडोली गाड़, बरनी व भद्री गाड़, कमल गाड़ व आसन गाड़। तो ये सारी नदियां किसकी सहायक हैं? यमुना नदी की सहायक नदियां हैं। निम्न में से सही युग्म का चयन करें, तो इनको सही युग्म का चयन करना है। तो देखिए इसमें भागीरथी व केदारगंगा, तो जो भागीरथी है और केदारगंगा है इनका संगम कहाँ होता है? गंगोत्री पर होता है। ठीक है, और भागीरथी व जलंधरी, तो इसका संगम होता है हरसिल पर। भागीरथी और जाड़गंगा, इनका संगम होता है लंका पर। तो ये सारे युग्म क्या हैं? सत्य हैं। अगला क्वेश्चन है, भागीरथी एवं आकाशगंगा नदी का संगम किस स्थान पर होता है? तो इसका संगम होता है गोमुख। ठीक है, गोमुख स्थान पर इनका संगम होता है भागीरथी और आकाश गंगा का। मुखवा के निकट उत्तरकाशी में किन दो नदियों का संगम होता है? तो मुखवा के निकट जो उत्तरकाशी है तो इनमें किन दो नदियों का संगम होता है? तो ये होता है भागीरथी और हत्याहारिणी नदी का। उत्तराखंड में सर्वाधिक वनाच्छादित नदी घाटी कौन सी है? तो सबसे अधिक वनाच्छादित नदी घाटी है तो ये है टोंस नदी।
रूपिन व सुपिन नदी से मिलकर बनी नदी है। जो रूपिन और सुपिन नदी है तो इनसे मिलकर कौन सी नदी बनती है? तो ये बनती है टोंस नदी। उत्तराखंड एवं हिमाचल प्रदेश का बॉर्डर बनाती है। तो उत्तराखंड एवं हिमाचल प्रदेश का बॉर्डर कौन सी नदी बनाती है? ये बनाती है टोंस नदी। गंगोत्री हिमनद के गौमुख नामक स्थान से किस नदी का उद्गम होता है? तो गंगोत्री हिमनद के गौमुख नामक स्थान से कौन सी नदी का उद्गम होता है? तो ये होता है हमारा भागीरथी नदी का। भागीरथी नदी का स्थान है आ, कौन सा स्थान है? गौमुख नामक स्थान। गंगोत्री से देवप्रयाग तक भागीरथी की लंबाई कितनी किलोमीटर है? तो गंगोत्री से देवप्रयाग तक जब ये अपना पूरा पाथ तय करती है तो उस पाथ में इसकी लंबाई कितनी होती है? तो ये होती है 205 किलोमीटर। 205 किलोमीटर का रास्ता तय करती है गंगोत्री से देवप्रयाग तक भागीरथी नदी। तो अगला क्वेश्चन है, देवप्रयाग से हरिद्वार तक गंगा की कुल लंबाई कितनी है? तो हरिद्वार से देवप्रयाग, देवप्रयाग देवप्रयाग से हरिद्वार तक गंगा नदी अपनी कुल कितनी लंबाई तय करती है? तो इसका आंसर आप कमेंट में बताना, ठीक है। अगला है, भागीरथी की सहायक नदियां हैं। तो भागीरथी की सहायक नदियां कौन सी हैं? तो ये हैं Jad Ganga, Siya Ganga. Option C right answer होगा। अगला क्वेश्चन है, निम्न में किस स्थान के बाद भागीरथी को गंगा के नाम से जाना जाता है? तो किस स्थान के बाद भागीरथी को गंगा के नाम से जाना जाता है? तो ये जाना जाता है देवप्रयाग में। देवप्रयाग में जब भागीरथी और जब देवप्रयाग में भागीरथी और अलकनंदा का संगम होता है तो उसके बाद ये गंगा के नाम से जानी जाती है। देश में गंगा नदी की लंबाई कितनी है? तो पूरे देश में जो गंगा नदी बहती है तो उसमें पूरी इसकी लंबाई कितनी है? तो वो है 2525 किलोमीटर। 2525 किलोमीटर इसकी टोटल लंबाई है। उत्तराखंड में टोटल इसकी लंबाई कितनी है ये आप लोग मेरे को बताना। भागीरथी नदी में सर्वप्रथम गंगोत्री के समीप कौन सी नदी बहती है? तो भागीरथी नदी में सर्वप्रथम गंगोत्री के समीप कौन सी नदी बहती है? तो ये बहती है रुद्रगंगा। गंगोत्री के समीप भैरव घाटी में भागीरथी में कौन सी नदी मिलती है? जाड़ गंगा नदी मिलती है। निम्न में से किस स्थान में अस्सी गंगा भागीरथी में मिलती है? तो कौन सी गंगा कौन सी नदी मिलती है? तो ये मिलती है गंगोरी नदी। चंद्रबदनी गाड़ एवं वरुणा नदी किसकी सहायक नदियां हैं? तो चंद्रबदनी गाड़ एवं वरुणा नदी किसकी सहायक नदियां हैं? तो ये है हमारा भागीरथी नदी की। दिए गए युग्मों में से सही युग्म को चुनिए। तो इनमें से सही युग्म को चुनना है। तो पहला है भागीरथी एवं आकाश गंगा का संगम स्थान गोमुख है। तो भागीरथी एवं आकाश गंगा का संगम स्थान कहाँ है? तो वो है हमारा गोमुख। भागीरथी एवं जलंधरी नदी संगम है हरसिल में। भागीरथी एवं जानवी जानवी गंगा नदी का संगम है लंका में। तो ये सारे उपयुक्त कथन क्या हैं? बिल्कुल सत्य हैं। अगला क्वेश्चन है, भागीरथी एवं भिलंगना नदी के संगम पर कौन सा बांध बना है? तो ये कौन सा बांध बना है? तो ये बना है टिहरी बांध। भागीरथी एवं भिलंगना नदी के संगम पर बना है टिहरी बांध। और बात करें टिहरी बांध की तो ये विश्व के चौथे नंबर का बांध है, एशिया का सबसे बड़ा बांध है और इसकी टोटल लंबाई 260.5 मीटर है। भागीरथी सास एवं अलकनंदा बहू के रूप में किस स्थान पर मिलती है? तो कौन से स्थान पर मिलते हैं ये? तो ये मिलते हैं देवप्रयाग पर। तो अगला क्वेश्चन है, रुद्रप्रयाग के मंदराचल श्रेणी से किस नदी का उद्गम होता है? तो रुद्रप्रयाग के मंदराचल श्रेणी से किस नदी का उद्गम होता है, ये आप लोग मेरे को बताना कमेंट पे, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, कालीमठ के समीप मंदाकिनी नदी में कौन सी नदी मिलती है? तो कालीमठ के समीप मंदाकिनी नदी में कौन सी नदी मिलती है? तो ये मिलती है मधुगंगा। निम्न में से मंदाकिनी की सहायक नदियां हैं। तो मंदाकिनी की सहायक नदियां कौन सी हैं? तो ये हैं लस्तर नदी, मधुगंगा नदी। तो ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। किस कवि ने रामचरितमानस में मंदाकिनी नदी को सुरसरी की धारा कहा? तो किस कवि ने कहा था रामचरितमानस में? तो इस ये कहा था तुलसीदास ने। तुलसीदास ने रामचरितमानस में मंदाकिनी नदी को सुरसरी कहा था। निम्न में मंदाकिनी नदी का जल स्रोत कौन सा ग्लेशियर है? तो किस नदी से मंदाकिनी नदी निकलती है, कौन से ग्लेशियर से निकलती है? तो ये निकलती है चौराबाड़ी ग्लेशियर से। लाखू उडियार अल्मोड़ा के समीप कौन सी नदी बहती है? सुयाल नदी बहती है। सुयाल नदी लाखू उडियार अल्मोड़ा के समीप से बहती है। निम्न में से पनार नदी किन जिलों का सीमांकन करती है? तो ये अल्मोड़ा, चंपावत और पिथौरागढ़ का सीमांकन करती है। तो इसका ऑप्शन डी क्या होगा? राइट आंसर हो जाएगा। सिमगाड़ व गाड़गिल गाड़ किस नदी की सहायक नदियां हैं? तो पनार नदी की सहायक नदियां हैं सिमगाड़ व गाड़गिल गाड़। जैक्सर श्रेणी के पूर्वी ढाल पर लिपुलेख के समीप कालापानी नामक स्थान से उद्गमित होने वाली नदी है। तो ये है काली नदी और काली नदी नेपाल और पिथौरागढ़ का बॉर्डर बनाती है। स्कंद पुराण में किस नदी को श्यामा कहा गया है? तो स्कंद पुराण में कौन सी नदी को श्यामा कहा गया है? तो ये बोला गया है काली नदी को।
उत्तराखंड में बहने वाली सबसे लंबी नदी काली की लंबाई कितनी है? तो काली नदी की लंबाई है दो सौ बावन किलोमीटर, 252 किलोमीटर काली नदी की लंबाई है और ये उत्तराखंड में बहने वाली सबसे लंबी नदी है। पूर्वी धौली गंगा किस नदी की सहायक नदी है? तो पूर्वी धौली गंगा किसकी सहायक नदी है? तो ये है काली नदी की सहायक नदी। काली एवं गौरी नदियों का संगम स्थान कौन सा है? तो काली एवं गौरी नदी का संगम होता है जौलजीबी में, जो हमारे धारचूला बॉर्डर पर पड़ता है। धारचूला पिथौरागढ़ में पड़ता है, पिथौरागढ़ में है जौलजीबी नामक स्थान। यहाँ पर होता है काली एवं गौरी नदियों का संगम और इन्हीं के संगम पर एक मेला लगता है जिसको जौलजीबी का मेला कहते हैं। और जौलजीबी मेले की शुरुआत 1914 से हुई थी। खेला नामक स्थान पर किन दो नदियों का संगम होता है? तो खेला नामक स्थान पर किन दो नदियों का संगम होता है? तो ये होता है काली व पूर्वी धौली गंगा नदी का संगम होता है। अगला क्वेश्चन है, गौरी और गौरी गंगा का उद्गम किस हिमनद से होता है? जो गौरी गंगा है तो इसका उद्गम किस हिमनद से होता है? तो ये होता है मिलम ग्लेशियर से। तो मिलम ग्लेशियर कहाँ है? मुंशियारी में स्थित है। मुंशियारी कहाँ पड़ता है? पिथौरागढ़ डिस्ट्रिक्ट में पड़ता है। अगला है, पौराणिक रूप से किस नदी का जल पवित्र नहीं माना गया है? तो कौन सा, अ, कौन सी ऐसी नदी है जिसका जल पवित्र नहीं माना गया है पौराणिक रूप से? तो ये माना जाता है काली नदी का। काली नदी का जल अपवित्र माना जाता है पौराणिक रूप से। अगला है, उत्तराखंड की वह अंतिम नदी जो काली नदी की सहायक है। तो उत्तराखंड की ऐसी कौन सी नदी है जो काली नदी की क्या है, सहायक नदी है? तो ये है लधिया नदी। लधिया नदी काली नदी की सहायक नदी है। पूर्वी रामगंगा का उद्गम स्थान है। तो पूर्वी रामगंगा का उद्गम स्थान कौन सा है? तो ये है नामिक का पोंटिंग हिमनद, जो नामिक ग्लेशियर है पिथौरागढ़ में, तो यहाँ से पूर्वी रामगंगा निकलती है। पूर्वी रामगंगा का उद्गम स्थल होता है नामिक के पोंटिंग हिमनद से। पोंटिंग ग्लेशियर कहाँ है? नामिक में है, पिथौरागढ़ डिस्ट्रिक्ट में। अगला क्वेश्चन है, सरयू एवं पनार नदी के संगम पर स्थित है। तो सरयू एवं पनार नदी के संगम पर आ, क्या स्थित है? तो ये है हमारा का, काकरी घाट। ठीक है, सरयू एवं पनार नदी के संगम पर स्थित है काकरी घाट। अगला क्वेश्चन है, कौसानी के समीप धारपानी धार से किस नदी का उद्गम होता है? तो कौसानी बागेश्वर में स्थित है। तो ये कौसानी में जो धारपानी धार है तो यहाँ से किस नदी का उद्गम होता है? तो ये होता है कोशी नदी का। ठीक है, कोसी नदी के तट पर स्थित स्थल है। तो कोसी नदी के तट पर कौन सा स्थल स्थित है? तो ये है ए व बी दोनों, कैंची धाम और गर्जिया देवी मंदिर। ठीक है, कैंची धाम नैनीताल में स्थित है, गर्जिया धाम भी नैनीताल में स्थित है। अगला क्वेश्चन है, कुमाऊं में किस नदी घाटी को धान का कटोरा कहा जाता है? तो कौन सी ऐसी नदी है जिसे कुमाऊं में धान का कटोरा कहा जाता है? तो ये कहा जाता है कोसी नदी को।
पुराणों में किस नदी को कौशिकी कहा जाता है? तो पुराणों में किस नदी को, को कौशिकी कहा जाता है? तो कोसी नदी को कहा जाता है। काली नदी को सर्वाधिक जलराशि देने वाली नदी कौन सी है? तो काली नदी को सर्वाधिक जल देती है सरयू नदी। कुमाऊं की सबसे पवित्र नदी मानी जाती है, तो कुमाऊं की सबसे पवित्र नदी मानी जाती है सरयू को। इसको सरयू गोमती भी कहा जाता है। काली एवं सरयू नदी का संगम स्थल है, तो काली और संगम आ, स, काली और सरयू नदी कहाँ पर मिलती है? तो ये मिलती है पंचेश्वर पर। सही युग्म का चयन करें, तो सही युग्म देखिए इनमें से कौन सा होगा। पिंडारी ग्लेशियर बागेश्वर में है, बिल्कुल सही आंसर है। पिंडारी ग्लेशियर कहाँ है? बागेश्वर में स्थित है। मैकतोली व सुखराम ग्लेशियर ये भी बागेश्वर में है। कफनी ग्लेशियर ये भी बागेश्वर में है। तो उपयुक्त कथन क्या है? सारे सत्य हैं। नैनीताल के पहाड़ पानी नामक स्थान से निकलने वाली नदी है, तो नैनीताल के पहाड़ पानी नामक स्थान से कौन सी नदी निकलती है? तो ये निकलती है गौला नदी, जो हल्द्वानी में बहती है, ठीक है। रामनगर किस नदी के किनारे स्थित है? हल्द्वानी सॉरी नैनीताल डिस्ट्रिक्ट में जो रामनगर क्षेत्र है तो ये किस नदी के किनारे स्थित है? तो ये है कोसी नदी के किनारे। काशीपुर का तुमड़िया डैम किस नदी पर बना है? तो जो काशीपुर में तुमड़िया डैम है ये किस नदी पर बना है? तो ये बनी है बनी है फिकरा नदी के तट पर, फिकरा नदी पर बना है तुमड़िया डैम। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से घूमा नदी के तट पर बसा नगर कौन सा है? तो घूमा नदी के तट पर बसा नगर कौन सा है? तो घूमा नदी के तट पर बसा नगर है बाजपुर। अगला क्वेश्चन है, यमुना नदी का उद्गम किस स्थान से होता है? तो यमुना नदी का उद्गम किस स्थान से होता है? तो ये होता है यमुनोत्री कांठा से। यमुनोत्री कांठा से निकलती है यमुना नदी, जो कहाँ है? उत्तरकाशी में स्थित है। निम्न में से यमुना की सहायक नदियाँ कौन सी हैं? तो यमुना की सहायक नदियाँ कौन सी हैं? तो यमुना की सहायक नदियाँ हैं उपयुक्त सभी, मतलब बर्नीगाड़, पूज्य पुजियारगाड़, टोंस व आसन, ये सारे यमुना नदी की सहायक नदियाँ हैं। यमुना की सबसे प्रमुख सहायक नदी कौन सी है? तो यमुना की सबसे प्रमुख सहायक नदी है टोंस नदी। गंगा की सहायक नदियां निम्न में से हैं, तो गंगा की सहायक नदियां कौन सी हैं? तो गंगा की सहायक नदियां हैं भागीरथी व अलकनंदा नदी, नयार व सौंग नदी, चंद्रभागा व बाणगंगा नदी। ठीक है, बाणगंगा या जाड़गंगा भी इसको बोला जाता है। तो ये उपयुक्त सभी क्या होंगे? गंगा नदी की सहायक नदियां होंगे। भागीरथी नदी की सहायक नदियां हैं, तो भागीरथी की कौन सी सहायक नदियां हैं? तो ये हैं रुद्रगंगा व जाड़गंगा, मिलुन गंगा व शिया गंगा और केदार गंगा। ये सारी क्या हैं? भागीरथी नदी की सहायक नदियां हैं।
अगला क्वेश्चन है, अलकनंदा की प्रमुख सहायक नदी नदियां कौन सी हैं? तो अलकनंदा की प्रमुख सहायक नदियां कौन सी हैं? तो ये हो जाएंगे हमारे सरस्वती नदी, लक्ष्मण गंगा नदी, पश्चिमी धौली गंगा नदी। तो इसका ऑप्शन डी क्या होगा? बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 96 देखिए, असंगत कथन का चयन कीजिए। तो असंगत कथन का चयन करना है। तो पह, पहला देखिए, पश्चिमी धौली गंगा अलकनंदा की सहायक नदी है, ये बिल्कुल राइट है। पूर्वी धौली गंगा काली काली नदी की सहायक नदी है, ये भी बिल्कुल सही है। मंदाकिनी नदी काली नदी की सहायक नदी है, तो ये क्या होगा? बिल्कुल गलत ऑप्शन होगा, क्योंकि जो मंदाकिनी नदी है ये काली की सहायक नदी नहीं है। तो ये किसकी सहायक नदी है, ये आप लोग मेरे को कमेंट में बताना। तो गाइज़ ये थे आज के 96 क्वेश्चंस। आई होप आप लोगों को ये क्वेश्चंस पसंद आए होंगे। अगर पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर करना, इससे थोड़ा सा मोटिवेशन मिलता है। और ये सारे जितने भी नदी तंत्रों के जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस थे इनको मैंने आपको कवर करा दिया है। अगली वीडियो में हम ग्लेशियर और हिमनद जितने भी वाटरफॉल हैं और ये सारी चीज़ों के बारे में बात करेंगे। तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।